नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Namrata और आप सभी लोगों का beauty tips Namrata channel पर स्वागत है। तो दोस्तों, यदि आप परेशान हैं अपने चेहरे की पिंपल से, दाग धब्बों से, झुर्रियों से, एक्ने से, जो भी प्रॉब्लम है, आपकी आंखों के नीचे डार्क सर्कल है, सारी समस्याओं का समाधान है ये एक नुस्खा। अगर आपने ये एक नुस्खा 8 दिन तक प्रयोग कर लिया तो सच बोलती हूँ, रिजल्ट आप खुद देख लीजिए। आप खुद मुझे कमेंट करके बोलेंगे कि मेरे चेहरे के सारे दाग धब्बे गायब हो गए हैं। दोस्तों, पूरी जानकारी लेने के लिए वीडियो आप पूरा देखना। दोस्तों, सच बोलती हूँ, अगर आपके पिंपल्स के भी दाग धब्बे होंगे, यानी कि मुहासे के भी दाग धब्बे होंगे, तो उन दाग धब्बों को भी ये नुस्खा खत्म कर देगा, जड़ से खत्म करेगा। अब चलिए चलते वीडियो को, और वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करना, दोस्तों शेयर करना, चैनल पर पहली बार है चैनल सब्सक्राइब कर लेना, सब्सक्राइब करना उसके बगल में जो बेल का आइकन है प्लीज उसे जरूर प्रेस करना, साथ ही साथ ऑल पर प्रेस करना। इससे जो होगा कि जो मैं नई वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलेगा मात्र एक सेकंड में। तो दोस्तों, नुस्खा तैयार करने के लिए सबसे पहली सामग्री हमें यहाँ पर लेना है ग्रेसलीन। ग्रेसलीन आपके स्किन को बिल्कुल आप ये समझ लीजिए बच्चों जैसा कर देगा, स्मूथ, सॉफ्ट। और पूरे नुस्खे के बारे में बताऊंगी, ज़्यादा नहीं बोलूंगी क्योंकि फिर वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। अब इसके बाद में हम इसमें दूसरी सामग्री, आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने एक छोटा चम्मच ग्रेसलीन लिया है, और जो मैं आपको सीरम बता रही हूँ ये सीरम आप बना करके एक साथ पंद्रह दिन के लिए रख सकते हैं, बिल्कुल ख़राब नहीं होता है। और अब इसमें दूसरी सामग्री हम डालेंगे वो है दोस्तों गुलाब जल। आप इन सभी चीज़ों के बारे में जानते होंगे कि इनका क्या-क्या फ़ायदा मिलता है। दोस्तों, ये जो गुलाब जल है ये आपके स्किन में मॉइस्चराइज पैदा करेगा। अगर बहुत लोगों की रूखी सूखी त्वचा होती ना, तो उनकी रूखी सूखी त्वचा में भी ये फ़ायदा करेगा। ये हर टाइप की स्किन में फ़ायदा करता है। अब इन दोनों चीज़ों को हम मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पे आपने देखा मैंने एक चम्मच डाला है ग्रेसलीन और दो चम्मच डाले हैं इसमें गुलाब जल। आप चाहें तो ग्रेसलीन की क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने हिसाब से। अब इसमें तीसरी सामग्री हम डालेंगे वो है दोस्तों लेमन, यानी कि नींबू का जूस। नींबू का जूस हमें डालना है आठ से दस ड्रॉप, इससे ज़्यादा नहीं। आठ से दस बूंदें आप नींबू का डाल दीजिए। अब ये नींबू क्या करता है, ये नींबू आपके रोम छिद्रों को साफ करेगा, जिससे कि आप ये जो लिक्विड लगाएंगे, ये सीरम लगाएंगे, ये सीरम आपके रोम छिद्रों में यानी कि जड़ों तक जाएगा और अपना काम करेगा। आप देखना आपके स्किन बिल्कुल बच्चों जैसी सॉफ्ट और साफ, दाग धब्बे रहित, दाग धब्बे खत्म, और आपके अगर डार्क सर्कल है वो भी समाप्त। यानी जैसे कि आपने देखा सर्दियों के मौसम में दाग धब्बे हो जाते हैं, चेहरा डल पड़ जाता है, कलर डाउन हो जाता है, सब चीज़ें समाप्त होकर के आप बिल्कुल, आप देखना आपका जो चेहरा, आप अपने हाथ पर, पैर पर, गले में कहीं पर भी इस नुस्खे को लगा सकते हैं। ये नुस्खा इतना गजब का है कि आपके सारी समस्याएं समाप्त कर देगा। चेहरे पर झाइयाँ, झुर्रियाँ, जो भी प्रॉब्लम है सभी को समाप्त करेगा। एक्स वाई जेड, आप ये देखना है इसको।
अब इसके बाद में आपको लगाना कैसे है इस नुस्खे को, आप इस तरीके से इस सीरम को बना करके किसी शीशी वगैरह में रख लीजिए। और अब इसको क्या करेंगे, आप इसे लगाइएगा रात में सोने से पहले। अगर आप जॉब करते हैं तो रात में लगा लीजिए, वैसे आप दिन के दिन में भी टाइम है तो दिन में भी लगा सकते हैं, लेकिन रात में आप ज़रूर लगाना। तो इसको आप कॉटन लीजिए, कॉटन से इसको अपने चेहरे पर लगाइए इस सीरम को, और लगा करके इस तरीके से लगा करके और आप अपने चेहरे पर या हाथ पर या गर्दन पर कहीं पर भी इसको लगा सकते हैं। और लगाने के बाद में आप इसकी करिए मसाज। मसाज आपको लगातार पाँच से छः मिनट तक करना है। छः मिनट तक आपने मसाज मसाज कर लिया तो दोस्तों ब्लड का संचार अच्छा होगा, आपकी मांसपेशियां तेजी से काम करेंगी। और जब मांसपेशियां तेजी से काम करेंगी दोस्तों तो आप खुद सोचिए कि आपके चेहरे का क्या होगा। आपका चेहरा दोस्तों गोरा हो जाएगा, चमकदार हो जाएगा, शाइनिंगदार हो जाएगा। आपका चेहरा ऐसा हो जाएगा जैसे किसी एक्टर का होता है। आप खुद देखना इसका कमाल, इस नुस्खे का, ये बहुत ही गजब का और कारगर नुस्खा है। रिजल्ट मैंने बोल दिया आपसे, आठ दिन में तुरंत देख लेना। और अब इसके बाद में जिसकी रूखी सूखी त्वचा है, मान लो बहुत ज़्यादा ड्राई रहती है, वो क्या करें, आप चाहें तो इस तरीके से नारियल का तेल इसमें डाल दीजिए, दो से तीन ड्रॉप, इससे ज़्यादा नहीं। और अगर नारियल तेल नहीं है तो विटामिन ई का कैप्सूल होगा, वो डाल दें आप। विटामिन ई का कैप्सूल इसमें अगर आप यूज कर रहे हैं तो आधा कैप्सूल ही डालें इतने नुस्खे में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने दो से तीन ड्रॉप इसमें नारियल का तेल डाल दिया है। दोस्तों आप बस इसको ट्राई करना मेरे कहने पर, और इसके कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। आप महंगी महंगी क्रीमें लेकर के आते हैं, उसको लगाते हैं, उनसे आपके कहीं दाने पड़ जाते हैं, कहीं छोटे छोटे दाने पड़ जाते हैं, कहीं गड्ढे हो जाते हैं, इससे कुछ नहीं होगा। ये सारी समस्या को समाप्त करेगा। अगर आपकी स्किन खुरदरी टाइप की है तो उस चीज़ को भी ये ख़त्म करेगा नुस्खा। ये बहुत ही कारगर और बिल्कुल आजमाया हुआ नुस्खा है। तो आप देखिए इन सभी सामग्रियों को मैंने यूज कर लिया है, तो आप इसको यूज करिएगा इस तरीके से। आप रात में लगाएं, दिन में लगाएं, लेकिन रात में सोने से पहले ज़रूर लगाएं। और रात भर के लिए ऐसे ही छोड़ दें लगा करके। आप इसे लगाइए, पाँच से छः मिनट आप इससे मसाज करिए। मसाज करने के बाद आप ऐसे ही रात भर सो जाइए और सुबह उठ करके आप पानी से धो लीजिए। आप देखना आपका चेहरा दमकने लगेगा, आपका चेहरा इतना खूबसूरत लगेगा कि आप जो भी कपड़े पहनेंगे आप देखना सबसे खूबसूरत। अगर कहीं पार्टी वगैरह में गए ना तो सबसे सुंदर आप ही लगेंगे। दोस्तों आपका चेहरा बिल्कुल चमकदार और शाइनिंगदार हो जाएगा। आप ज़रूर इस नुस्खे को ट्राई करना और मुझे कमेंट करना बिल्कुल मत भूलना। तो चलिए दोस्तों, वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों शेयर करिए, चैनल सब्सक्राइब करिए। मैं मिलती हूँ वीडियो साथ नए नुस्खे के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।